नमस्ते आप सभी को, कैसे हैं आप सब? Welcome back to the channel the Greener Grass by Gunjan Tyagi. आज के दिन आप सबका बहुत स्वागत है, वेलकम है आप सबको। आज है हमारा new moon. मैं हमेशा हमारे जो new moon होते हैं ना पूरे साल में उन सबका अलग-अलग नाम होता है और उन नाम के पीछे कोई छोटी सी कहानी या कोई वजह छुपी होती है, तो मैं हमेशा आप लोगों के साथ वो शेयर करती हूँ। आज फिर से बता रही हूँ, ये जो हमारा new moon है इसे कहा जाता है वार्म new moon. ऐसा क्यों कहा जाता है? वो इसलिए कहा जाता है क्योंकि अब जो स्नो पड़ी हुई थी, जो स्नो का वेदर था, विंटर का वेदर था, वो हमारा वेदर अब हो गया है समाप्त। अब ये जो सीज़न आएगा, स्प्रिंग सीज़न जिसे हम कहते हैं, इस टाइम क्या होता है, जो अर्थ है वो थ्वाट हो रहा होता है, मतलब जो बर्फ़ है वो पिघलना शुरू हो जाती है, वॉर्म्स, नए वॉर्म्स पैदा होने लग जाते हैं, या जो वो छुपे हुए थे, हाइबरनेट कर रहे थे, वो बाहर निकल के आते हैं। वॉर्म्स का काम क्या होता है? वॉर्म्स का काम होता है हमारी जो अर्थ है उसको कैसे ना कैसे फर्टिलाइज़ करना। वो लोग एक फर्टिलाइज़र के थ्रू काम करते हैं, तो वॉर्म्स एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, इसलिए उनको वॉर्म्स कहा जाता है। ये वाला जो नया सीज़न है जिसे हम स्प्रिंग सीज़न कहेंगे, स्प्रिंग सीज़न में न्यू न्यू लीव्स आती हैं, न्यू फ्लावर्स आते हैं, ब्लॉसमिंग होती है, ब्यूटीफुल सा वेदर हो जाता है। आप हर तरफ हरियाली देखते हो, खुशबू देखते हो, फ्लावर्स देखते हो। वैसे ही हमारी जो लाइफ में हम Manifest करना चाह रहे हैं उसके लिए ये टाइम पीरियड बहुत बेस्ट होता है। देखो, new moon और फुल मून के आसपास का जो टाइम होता है वो हमेशा बेस्ट होता है। इस वाले में क्योंकि इससे जुड़ा हुआ है हमारा ना स्प्रिंग सीज़न, इसलिए इसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा बढ़ जाती है। और वैसे भी ये वाले new moon में जो मून की जो लाइट है ना वो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट और पास में होगी, तो it is a super moon also, इसे सुपर मून भी कंसिडर किया जाता है। ये वाला जो new moon है हमारा, इसमें पाँच दिन का portal ओपन होता है, इसीलिए मैंने मेंशन किया कि फाइव डेज़ का जो portal है, जो फाइव डेज़ हमारे बहुत ब्यूटीफुल और बहुत ही इफ़ेक्टिव डेज़ ओपन होंगे, ये फाइव डेज़ वो हैं। तो इन फाइव डेज़ को ज़रूर यूज़ करना आपकी जो भी manifestation है उसके लिए। और new moon का मतलब न्यू बिगनिंग होता है। तो आज मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ एक टेक्निक सजेस्ट करूँगी, क्योंकि हम फाइव की पावर यूज़ कर रहे हैं, तो आप यूज़ करोगे आज से लेके पाँच दिन तक फाइव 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 टेक्निक। ये टेक्निक को फाइव बाई फिफ्टी फाइव टेक्निक भी कहते हैं। जो भी है, आपको एक आपकी विश को, एक डिज़ायर को, उसको एक आपको अफर्मेशन बना लेनी है। मैंने जो इसकी वीडियो बनाई थी डूज एंड डोंट वाली फाइव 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 टेक्निक की, वो मैं लास्ट में ज़रूर उसका लिंक डाल दूँगी। लास्ट में जब ये वीडियो ख़त्म हो रही होगी देख लेना आप।
और दूसरा, जब भी आप इसकी कोई अफर्मेशन बनाते हो ना, बिल्कुल सेट क्लियर रखो। ये नहीं कि दो दिन कोई और विश करी, थर्ड डे से कुछ और। जो फर्स्ट डे विश है उसी के ऊपर काम करना है। आप वर्ड्स भी चेंज मत करो, मैं कहूँगी वो बेस्ट होता है। फिर भी आपने चेंज कर दिया इट्स ओके, बट वर्ड्स भी चेंज मत करो, अफर्मेशन सेम रखो। अब मैं आपको एग्जाम्पल दे देती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, मैं Manifest करूँ थर्टी के सब्सक्राइबर्स, तो मैं क्या लिखूँगी? I am so grateful that I am having thirty K subscribers now. तो आपने देखा मैंने बिगनिंग करी I am so grateful से, और नाउ मैंने अभी मुझे चाहिए वो मैंने लास्ट में लिख दिया। जो ये फाइव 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 टेक्निक है मैंने मल्टीपल टाइम्स यूज़ की है, मल्टीपल टाइम्स। और ये जो मेरी टेक्निक है, शायद आप मेरी बुक्स के पेजेस भी देख पा रहे होंगे, लेकिन मैं नोटबुक अपनी डायरेक्ट नहीं दिखाऊंगी। मैंने कम से कम आठ से दस मेरी फाइव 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 टेक्निक्स की बुक्स हैं, मैं उन्हें डिस्कार्ड नहीं करती। करना चाहो आप कर सकते हो, जब विश पूरी हो जाए तो आप बर्न कर दो पेपर को या मिट्टी में दबा दो, पर मैं उसको संभाल के रखती हूँ, क्योंकि जब आप बैक करके देखते हो तो आपका इस टेक्निक पे और विश्वास बढ़ेगा कि इतनी सारी चीज़ें Manifest की हैं। मैंने अपनी जॉब ट्रांसफ़र Manifest की है, मैंने मनी भी Manifest किया है, और भी बहुत सी चीज़ें इस टेक्निक से Manifest की हैं। तो ये टेक्निक काम करती है, हंड्रेड परसेंट काम करती है। इसकी सिर्फ एक कंडीशन होती है, जब आप इसे करने बैठो ना तो आप उस फीलिंग वाले मोड में होने चाहिए कि वो चीज़ आपके पास ऑलरेडी है। जब वो चीज़ आपके पास ऑलरेडी है, आप उसके बारे में लिखोगे तो एक अलग सी खुशी होती है ना, वो बात होती है। एक और चीज़ इस टेक्निक का बता दूं, अगर आपकी सेकेंड या थर्ड डे ही टेक्निक पूर-, के पूरी होने से पहले जब आप कर रहे हो, सेकेंड थर्ड डे ही आपकी विश ग्रांट हो गई, तो भी आप पूरे पाँच दिन ज़रूर करोगे। एक और चीज़, जब आप इस टेक्निक को कर रहे हो तो best time I would say या तो उठते ही मॉर्निंग का टाइम, लेकिन हम आज से शुरू कर रहे हैं new moon के डे से, तो रात में जब सोने जाने से पहले आप यूज़ करना, क्योंकि आप मून की, new moon डे की पावर यूज़ करोगे, ठीक है। तो ये टेक्निक आप अपनी wishes को ग्रांट करने के लिए ज़रूर यूज़ करो। इसने मुझे कभी फेल नहीं किया, बहुत से लोग कहते हैं, तो इसीलिए मैं कह रही हूँ वो डूज एंड डोंट वाली वीडियो का लिंक डालूँगी, ज़रूर देखो, आपको समझ आ जाएगा आप कहाँ गलत थे, क्यों Manifest नहीं हुई। और ये टेक्निक पाँच दिन में भी रिज़ल्ट देती है, विद इन फाइव डेज़ भी देती है। और अगर आपका पाँच दिन में रिज़ल्ट नहीं आ रहा है तो वेट करो, टू टू थ्री वीक्स तो वेट ही करो। मेरे साथ भी कई बार विद इन फाइव डेज़ मिले हैं, पाँच दिन ख़त्म होते ही मिला है, और एक दो wishes में टू टू थ्री मंथ्स भी लग गए हैं, लेकिन ग्रांट ज़रूर हुई है। इसीलिए बोलती हूँ पेशेंस, ट्रस्ट ज़रूर होना चाहिए। और जब आप अफर्मेशन कर रहे हो तो उसको फीलिंग के साथ, ट्रस्ट के साथ लिखो, वो आपको बेनिफिट ज़रूर करेगी, आपको रिप्लाई बैक ज़रूर करेगी ये टेक्निक।
तो आज से ही पाँच दिन का portal जो ओपन है उसकी पावर यूज़ करना अपनी wishes को ग्रांट करने के लिए। आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe. और ये वाली टेक्निक आज बिना करें मत सोना और फाइव डेज़ सेम टाइम पर करना। अगर रात को साढ़े दस बजे करी है तो नेक्स्ट डे भी साढ़े दस से दो तीन मिनट ऊपर नीचे विद इन फाइव मिनट का सर्कल ले लो, कर सकते हो, बट बाकी टाइम चेंज नहीं करते हैं। ओके, ठीक है, take care, thank you so much for watching and जय सिया राम।